हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे लेट का यूज। लेट का यूज काफ़ी तरीके से किया जाता है, लेकिन आज इस वीडियो में हम लेट का यूज सीखेंगे एक्टिव वॉइस में, यानी कि टेंसेज में। जब हम लेट का यूज करते हैं तो हम कैसे कैसे sentences अपनी conversation में यूज कर सकते हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देर करते हुए। पहले हम सीखते हैं लेट का यूज इंपेरेटिव sentences में, यानी कि इंपेरेटिव sentences क्या होते हैं। जब सेंटेंस में आता है दो, यानी किसी को कोई काम करने दो, या तो हम ऑर्डर देते हैं किसी को, या फिर हम रिक्वेस्ट करते हैं, या किसी को कमांड करते हैं। इस सिचुएशन में जो भी हम बात बोलते हैं वो लेट से बोलते हैं। जैसे मैंने कहा मुझे पढ़ाने दो, लेट मी टीच, उसे बोलने दो, लेट हिम स्पीक। इस तरीके से दो के अर्थ में। अब दो के अर्थ में हम दो तरीके से यूज करते हैं, एक तो लेट का यूज करते हैं, एक हम गिव का यूज करते हैं, यानी मुझे ये चीज दो या मुझे करने दो। आपने हमेशा याद रखना है लेट के साथ हमेशा वर्ब आती है और जो गिव है उसके साथ हमेशा हमारा नाउन आता है या कोई भी थिंग आती है। ओके, क्योंकि जब बेसिक हमारा क्लियर होता है ना तभी आगे पढ़ने में मजा भी आता है और आपको समझ भी आएगा। तो पहले हम ये सीख लेते हैं। तो वर्ब आ गई हमारे पास, उसके बाद जो लेट है उसके बाद हमेशा हम ऑब्जेक्टिव केस का यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा ऑब्जेक्टिव केस आएगा। कभी भी आप जो भी यूज कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव केस से ही आपका sentences बनेगा, फिर वर्ब आएगी, ठीक है। ऐसे ही इसमें भी गिव, उसके बाद ऑब्जेक्टिव केस, या फिर कोई आपका नाउन हो सकता है या थिंग हो सकती है, अदर वर्ड है तो आप लगा सकते हैं। ओके, अब जो दोनों जो हमारा है गिव भी लेने की, यानी कि दो, गिव के लिए भी हम दो का यूज करते हैं, यानी कि सेंस हमारी निकलती है दो, और लेट के लिए भी हमारी सेंस निकलती है दो, ठीक है। जब हम इंपेरेटिव sentences बोलते हैं, जैसे मैंने कहा मुझे पढ़ने दो, ये सेंटेंस हमारा मुझे पढ़ने दो, तो हम कैसे बोलेंगे लेट, उसके बाद हमने ऑब्जेक्टिव केस लगाना है। ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, जैसे आई का मी, ही का हिम या हर हो जाएगा, यानी यहाँ सी होगा तो हर और ही होगा तो him, we, us, they, them. ये हमारे सारे क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव केस होते हैं, और ये हमारे सब्जेक्टिव केस होते हैं। अगर आपने यहाँ सब्जेक्टिव केस का यूज कर दिया तो हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। जैसे हम ये नहीं बोल सकते let I study, let I speak, हम ऐसे नहीं बोल सकते। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे तो मुझे है तो मुझे का क्या हो जाएगा, मी, लेट मी स्टडी।
हो गया। उसके बाद जब भी आप किसी को काम करने देने की बात करोगे तो आप ऐसे यूज करोगे। अगर यहाँ कहते हैं हम मुझे एक ग्लास पानी दो, मुझे एक ग्लास पानी दो, तो गिव, ऑब्जेक्टिव केस मुझे दो, give me a glass of water. ठीक है, इस तरह से आपने ये थोड़ा छोटा सा जो इसका इंट्रो था वो सीखा। जैसे मैंने कहा मुझे पढ़ाने दो, लेट मी टीच, मुझे जाने दो, लेट मी गो, उसे आने दो, लेट हिम कम, उसे बैठने दो, लेट हिम सिट, उसे सोचने दो, लेट हिम थिंक। इस तरह से आप काफ़ी सारे sentences बोल सकते हो लेट का यूज करके जब आपने बोलना हो इंपेरेटिव sentences में। अब सीखते हैं जब हम लेट का यूज करते हैं टेंसेज में। ओके, जो हमारा मेन टॉपिक है आज का वो है हमारा जब हम लेट का यूज टेंसेज में करते हैं तो कैसे हम sentences को बनाते हैं वो देखते हैं। अब पहले देख लेते हैं हम सिंपल सेंटेंस में यानी प्रेजेंट में बात करते हैं तो हमारा स्ट्रक्चर क्या होता है, subject, let, let's, then objective case, objective case, then हमारा वी वन और ऑब्जेक्ट। ये हमारा स्ट्रक्चर होता है सिंपल प्रेजेंट टेंस में जब हम लेट का यूज करते हैं। जो लेट का यूज कैसे होगा हमारा, यानी कि ये होगा हमारा आई, वी, यू, दे, और इसका यूज होगा हमारा ही, सी, इट, नेम, यानी सिंगुलर पर्सन के साथ हमारा लेट्स लगेगा और जो प्लूरल पर्सन होगा उसके साथ हम लेट का यूज करेंगे। Then objective case, objective case क्या होता है, जैसे आई का हो जाएगा मी, ही, हिम या हिज, सी हो जाएगा हर, वी, अस, दे, देम। ये होते हैं हमारे ऑब्जेक्टिव केस, ये होते हैं हमारे subjective case. Okay, V one मतलब जो भी वर्ब की मेन वर्ब होगी यानी कि बेस फॉर्म होगी उसका यूज होगा। देन हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट उसमें सेंटेंस में होता है उसका यूज होगा। आई होप यहाँ तक आप क्लियर हैं। उसके बाद मैंने कहा एक सेंटेंस मैंने लिया, मैं पढ़ाती हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, ये हमारा क्या है, सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है। तो इसमें क्या हो गया, आई टीच। ओके, अगर मैं यहाँ बोलूँ मैं तुम्हें पढ़ाती हूँ तो आई टीच यू। अगर अब ये बोलती हूँ मैं तुम्हें पढ़ाने देती हूँ, मैं तुम्हें, मैं तुम्हें पढ़ाने देती हूँ, ये हमारा सेंटेंस है। अब देखो यहाँ पे मैं काम नहीं कर रही हूँ, तुम्हें करने देती हूँ, तुम्हें अलाउ करती हूँ ये काम करने के लिए, क्या पढ़ाने के लिए। तो सेंटेंस क्या बनेगा हमारा, आई, पहले हम स्ट्रक्चर को देखेंगे, आई के साथ क्या यूज होगा, लेट, उसके बाद ऑब्जेक्टिव केस यानी कि तुम्हें, यू ही आएगा हमारा, क्या करने देती हूँ, पढ़ाने देती हूँ यानी टीच। सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो गया। मैं तुम्हें खेलने देती हूँ, I let you play. मैं उसे सोचने देती हूँ, I let him think. इस तरह से आप काफी सारे sentences बोल सकते हैं। जैसे मैं उसे बैठने देती हूँ, I let him sit. मैं उसे फोन यूज करने देती हूँ, I let him use the phone. इस तरह से काफी सारे sentences आप बना सकते हो जब आपने बोलना हो कोई काम करने देती हूँ। अब आपने करना क्या है, इसके छह स्ट्रक्चर बनाने हैं। पहले हम बनाएंगे सिंपल, उसके बाद इंटेरोगेटिव, नेगेटिव, डबल इंटेरोगेटिव और डबल एच फैमिली वर्ड के साथ। इससे आपकी practice होगी। जितना ज़्यादा आप practice करेंगे उतनी जल्दी आप इंग्लिश बोलना सीखेंगे। हम इसी सेंटेंस को लेते हैं और छह स्ट्रक्चर में बनाना सीखते हैं। मैं तुम्हें पढ़ाने देती हूँ, I let you teach. मैं तुम्हें पढ़ाने नहीं देती हूँ, I don't let you teach. क्या मैं तुम्हें पढ़ाने देती हूँ, do I let you teach. मैं तुम्हें क्यों पढ़ाने देती हूँ, I do let you teach. इस तरह से आपने काफी सारे sentences की practice करनी है अपने आप से और sentences को बनाना है। अब बात आती है हमारी, जब हम पास्ट में बात करते हैं, जब हम सिंपल पास्ट की बात करते हैं तो हमारा स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट, देन हमारा लेट, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्टिव केस, वी वन और ऑब्जेक्ट। ठीक है, जो लेट है इसकी तीनों फॉर्म होती है हमारी लेट लेट लेट, इसमें चेंजिंग नहीं होता है, तो इसकी सेंस निकल के आती है हमारी ने दिया, ने दिया। अब मैंने एक सेंटेंस लिया, मैंने उसे बोलने दिया, बोलने दिया, यह हमारा सेंटेंस है। अगर हम यहाँ बोलते कि मैंने नहीं बोला, मैंने उसे बोलने दिया, अलाउ किया उसको, और ये हमारा पास्ट इंडेफिनेट है, तो सब्जेक्ट हमारा क्या है, मैंने यानी कि आई, उसके बाद let, I let him speak या टेल, कहने दिया। ठीक है, अब इस सेंटेंस की सेंस ये भी तो निकल सकती है, मैं उसे कहने देती हूँ, ये सेंस भी तो निकल सकती है, क्योंकि जब फॉर्म लेट ही है और उसमें भी हमारे जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है उसमें भी लेट का यूज होता है, तो कैसे पता करें कि हम ये सेंटेंस जो हमारा है वो पास्ट का है। ये डिपेंड करता है, जब आप conversation करते हैं तो आपको खुद से पता चल जाता है कि आप किस वे में बातें कर रहे हो। इसके जो पहले सेंटेंस होगा उसके अकॉर्डिंग या इसके लास्ट में जो सेंटेंस आप बोलते हैं उससे आपको पता चल जाएगा कि आप यहाँ पास्ट में बात कर रहे हैं। ओके, इस तरह से हम यूज करते हैं इसको। अगर हम इसकी बात करते हैं नेगेटिव की, तो डिड का यूज होता है। ये आप सभी को पता है अगर आपने टेंसेस को अच्छे से सीखा है, पढ़ा है तो। इस तरह से आपने sentences बनाने हैं, काफ़ी सारे sentences बनाने हैं जब आपको बताना हो किसी को काम करने देना है या कोई आपको कोई काम करने देता है। जैसे एक सेंटेंस लेते हैं, मैंने उसे इस बारे में नहीं कहने दिया, यानी कि कुछ कहना चाहता था लेकिन मैंने उसे नहीं कहने दिया। तो मैंने नहीं कहा, उससे नहीं कहने दिया, तो I didn't, उसके बाद let him tell about this, इस बारे में नहीं कहने दिया। नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं, उसने मुझे वहां नहीं जाने दिया, नहीं जाने दिया। He didn't let me go there. ठीक है, इस तरह से आपने sentences को बनाना है और practice करनी है। अब बात आते हैं फ्यूचर टेंस में। जब हम फ्यूचर टेंस में यूज करते हैं लेट का, तो हमारा सेंटेंस बनेगा, यहाँ पर जो है हमारा लेट से पहले हमारा विल आ जाएगा, सब्जेक्ट और will, then हमारा let, objective case, V one और ऑब्जेक्ट। इसकी सेंस निकल के आएगी ने देगा, ने देगा, कोई काम कोई किसी को करने देगा, चाहे आप किसी को करने देंगे या आपको कोई काम करने देगा। वह मुझे, वह मुझे फोन यूज करने देगा, यानी खुद से नहीं करे, मुझे फोन यूज करने के लिए अलाउ करेगा। तो वह नहीं कर रहा है, मुझे करने दे रहा है, इस सेंस में हम लेट का यूज करेंगे तो सेंटेंस होगा he will let me use the mobile. वह मुझे फोन यूज करने नहीं देगा, he will not let me use the mobile. वह मुझे practice नहीं करने देगा, he will not let me practice. क्या वह मुझे जाने देगा? Will he let me go. क्या वह उसे आने देगा? Will he let him come. इस तरह से आपने practice करनी है एक सेंटेंस को लेके बारी बारी से। ये तो बात हो गई हमारे तीनों टेंसेज में जब हम इंडेफिनिट टेंस की बात करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट और फ्यूचर इंडेफिनिट। अब बात करते हैं जब हम लेटिंग का यूज करते हैं। लेटिंग के यूज के लिए हम यूज करते हैं जो हमारा होता है पास्ट, प्रेजेंट या फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस। उसमें जो लेट है उसकी जो फॉर्म है वो चेंज हो जाएगी हमारी, क्योंकि हमेशा जो लेट की वर्ब की फॉर्म है वही चेंज होगी। देन हमारी जो वी वन था वो तो ऑलवेज इसके साथ ही रहेगी, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। जब हम कंटिन्यूअस की बात करते हैं तो subject is am are letting objective case V one object. जैसे मैंने सेंटेंस लिया एक, वह मुझे पढ़ने दे रहा है, वह मुझे पढ़ने दे रहा है, यानी वह नहीं पढ़ रहा है, वो मुझे पढ़ने दे रहा है। तो ही, ही के साथ हम क्या लगाएंगे? He is letting me study. अब यहाँ स्टडिंग नहीं करना है आपने, ये चीज आपने ध्यान रखनी है। यहाँ पर जो लेट की फॉर्म है वो ऑलरेडी हमारी चेंज होगी, यानी कि इसमें आईएनजी लगेगा, यहाँ पर हम वी वन का ही यूज करेंगे। यहाँ आप मिस्टेक कर जाते हैं, केवल ये ध्यान रखना है। वह मुझे पढ़ने नहीं दे रहा है, he is not letting me study. क्या वह मुझे पढ़ने दे रहा है? He is he letting me study. इस तरह से आपने यूज करना है। यहाँ पर हम क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। काफी सारे sentences बोलने हैं और practice करनी है। अब बात आते हैं जब हम बात करते हैं पास्ट की, जब हम पास्ट में कंटिन्यूअस में बात करें तो यहाँ इज एम आर है, वहां पर हम वॉज वर का यूज करेंगे, यानी कि subject was were letting objective case V one और ऑब्जेक्ट आ जाएगा हमारा। जैसे मैंने कहा कि वह उसे टीवी देखने दे रहा था, ठीक है, तो वह यानी ही, उसके बाद वॉज लेटिंग him watch TV, यानी वह उसे टीवी देखने दे रहा था। नहीं दे रहा था, he was not letting him watch TV. क्या वह उसे टीवी देखने दे रहा था? Was he letting him watch TV. इस तरह से आपने पास्ट में इसको यूज करना है। अब फ्यूचर की बात करते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पर जो इज एम आर और वॉज वर हमने यूज किया था, यहाँ पर केवल विल बी का यूज होगा, यहाँ पर विल बी का यूज होगा, विल बी, यानी कि वह उसको करने दे रहा होगा, यानी कि वह उसे सोने दे रहा होगा। ठीक है, यानी कि वह काम नहीं कर रहा है, उसे करने दे रहा होगा। तो he will be letting him sleep. यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्टिव केस हो गया हिम, वी वन स्लीप हो गया, स्लीपिंग नहीं करना है आपने क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ लेटिंग लगा सकते हैं। लेटिंग के बाद हम वी वन का ही यूज करेंगे, लेट हो, लेटिंग हो या कोई भी है, यानी लेट की जो फॉर्म है वो ही चेंज होगा हमारी, लेट, लेटिंग और lets. First form, second form, third form, fourth form and fifth form, ये चेंज होंगी और वी वन तो हमारा सेंटेंस में आएगा ही आएगा, ये आपने ध्यान रखना है। अगर हम यहाँ नेगेटिव की बात करेंगे तो he will not be letting him sleep. ठीक है, काफी सारे sentences आपने practice में करना है और इसको यूज करना सीखना है। जैसे मैंने कहा यहाँ पर वह उसे काम नहीं करने दे रहा होगा, दे रहा होगा, तो सेंटेंस बनेगा हमारा he will not be letting him do work, वह उसे काम करने नहीं दे रहा होगा। इस तरह से आपने काफ़ी सारे sentences बनाने हैं लेट से। टेंसेज अगर आपको आते हैं तो इसको इजीली आप यूज कर सकते हैं। ऐसे ही हमने सीखा, ये हमारा क्या था, कॉन्टिन्यूअस टेंस, पास्ट में, प्रेजेंट में एंड फ्यूचर में। अब बात करते हैं जब हम परफेक्ट की बात करते हैं, परफेक्ट टेंस में क्या यूज होता है, हैज हैव। तो हमने यहाँ पर विल बी की जगह, वॉज वर की जगह और इज एम आर की जगह क्या यूज करना है, हैज और हैव का यूज करना है।
जब हम परफेक्ट टेंस की बात करते हैं, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट की बात करते हैं, तो हमारा जो स्ट्रक्चर होगा वो होगा subject plus has have plus यहाँ लेट क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, क्योंकि हैज और हैव क्या लेता है, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लेता है। Then objective case V one और ऑब्जेक्ट। यहाँ पर आपने वी वन का ही यूज करना है, यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं लगानी, ये ध्यान रखना है। एग्जाम्पल से सीखते हैं, उसने मुझे घर जाने दिया है या जाने दे चुका है, तो he has let me go to home. ठीक है, वह मुझे घर नहीं जाने दे चुका है, यानी he has not let me go to home. इस तरह से आपने practice करनी है। नेक्स्ट सेंटेंस है, वह तुम्हें घर जाने दे चुका था। अब देखो यहाँ चुका था, तो हमारा टेंस कौन सा हुआ, ये पास्ट परफेक्ट। और पास्ट परफेक्ट में क्या यूज होता है, हैड, हैड यूज होता है। देन वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि लेट का ही यूज होगा। तो सेंटेंस क्या बनेगा हमारा, he had let you go to home. नहीं की फॉर्म में बनाना है तो नोट का यूज करना है। सभी सब्जेक्ट के साथ हमारा हैड का ही यूज होगा। देन सेंटेंस है हमारा अगला, वह उसे जाने दे चुका होगा, यानी कि फ्यूचर टेंस की बात हो रही है, फ्यूचर परफेक्ट की बात हो रही है। तो he will have let him go. अब यहाँ पर ये नहीं है कहाँ जाने दे चुका होगा, तो हम यहाँ सेंटेंस अपना कंप्लीट करते हैं। इस तरह से आपने बारी बारी से practice करनी है सभी sentences की, सभी टेंसेज में। इस तरह से आपने सभी टेंसेज में लेट का यूज करके practice करनी है। जब आपने बोलना हो, कोई काम आपको करने देता है या आप किसी को काम करने देते हो, इस सेंस में जितने भी sentences आप बना पाते हो, ज़्यादा से ज़्यादा sentences को बनाइए और लाउडली बोलने की practice कीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।